टेस्ट न्यूज सेयर करने वाले हैं, अगर आप लोग C.A.Foundation का एक्जाम जून 24 में दे रहे हो, लागातार बच्चे का डाउट आ रहा था, ये एक एलर्ट वीडियो है, अगर अभी भी आप ये काम नहीं करोगे, तो हो सकता है, सिंपल लैंग्विज में बता रहा है, C.A.Foundation, जून 24 का एडिमिट कार्ड रिलीज नहीं होगा आपके लिए, तो करना क्या है, सबसे पहला केस, अपने मन में सोचना है, क्या आपका रजिस्टेशन पोविजनल है, क्या आपने क्लास 12 का मात्सिक आज तक SSP पोर्टल पे अ अपडेट कर दीजिए, ऐसा हो सकता है कि आप रजिस्टेशन करते समय अपडेट कर दीजिए होंगे, क्लास 12 का मात्सिक या ऐसा हो सकता है कि रजिस्टेशन के उस दिन बाद अपडेट किये होंगे, अगर आपका क्लास 12 का मात्सिक अपडेट है, तो वीडियो को यहीं से skip कीजिए पढ़ाई पे ध्यान दीजिए अगर आपका class 12 का मांसिक updated नहीं है तो please बच्चो अपडेट कर दीजिए बच्चे मुझसे पूछने अपडेट करने का क्या है आखरी डेट तो अभी आखरी डेट है ही नहीं भी last date बताया नहीं गया official तोर पे लेकिन बच्चो अगर आपको एक्जाम देना है तो जल्च जल्द अपडेट कर दीजिए टेंटेटिव डेट का बाद किया जाए चाहे class 12 का मांसिक हो या class 12 का admit card आखरी डेट टेंटेटिव डेट बता रहा हो official नहीं 15 April 2024 है हो सकता है डेट को बढ़ा दिया जाए लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि आपके पास दोनों में से कोई एक चीज होगा मन में सोचना है क्या मेरे पास class 12 का मांसिक है सबसे पहले जबाब होगा हाँ SSP पोडल पे अपडेट कर दीजिए अपडेट करके रिलैक्स होकर के पढ़ाई करें दूसरा कोशन क्या आपके class 12 का मांसिक है जबाब होगा नहीं तो क्या class 12 का तो admit card आज के देट में होगा तो class 12 का admit card अपडेट कर दीजिए रिलैक्स होकर के पढ़ाई करें ओप की doubt clear हो रहा होगा जो लोग already update कर चुके है रिपीटर हो already update कर चुके दुबारा से नहीं update करना ऐसे भी रिपीटर होंगे जिनका class 12 का admit card updated होगा लेकिन वो नहीं चाह रहा है class 12 का मांसिक अपडेट करना प्लीज कर दीजिए इतना आलस मत करें बच्चे प्लीज आलस से थोड़ा दूर रहें प्लीज अपडेट करें एक और चीज़ चिक करने का तरीका बता देते हैं एसेस्पी पोर्टल पे क्या आपका class 12 का मांसिक अपडेटेट है नहीं इसके बारे में कैसे पता करें सबसे पहला काम क्या है लॉगिन करना है एसेस्पी पोर्टल पे student function होगा न वहीं पे क्लिक कर देना है जैसे student function पे क्लिक करोगे provisional के जगा पे y so करेगा y का मतलब है yes आपका provisional registration है provisional registration का मतलब है कि आपका class 12 का मांसिक अपडेटेट नहीं है लेकिन जिनका class 12 का मांसिक अपडेट है तो उनको क्या करना है provisional के जगा पे एनसो करेगा तो मतलब relax हो जाना इतना परेसान का पोने का कोई बात ही नहीं है आई होब कि आपका doubt क्लियर हो गया alert वीडियो था बच्चो जल्च जल्च अपडेट कर दीजिए आपके benefit के लिए अभी मेरा health उतना सही नहीं है फिर भी बच्चे मुझसे doubt पूछ रहे थे आई कीजिए नहीं है